Hello friends, welcome back to my channel. आज हम सब बहुत ही टेस्टी हेल्दी दाल बनाएंगे, कद्दू दाल की रेसिपी। यह बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है और बहुत ही आसान। तो चलिए बनाते हैं कद्दू दाल, जिसे आप चावल रोटी के साथ आराम से खा सकते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ मैंने एक चौथाई कप के बराबर अरहर दाल और एक चौथाई कप मूंग दाल लिया है। इस दोनों दाल को हम मिक्स कर लेते हैं। अब सबसे पहले इसे हम अच्छे से वॉश करेंगे। इसे मैंने कटोरी में डाल लिया है। इसमें पानी डालकर इसे हम दो से तीन पानी अच्छे से रगड़ कर धो लेंगे, जिससे इसमें जो भी डस्ट हो वह बाहर निकल जाएगी। यह मैंने दाल को तीन से चार पानी धोया है। ये दाल बच्चों के लिए भी बहुत ही हेल्दी होता है। बच्चे ऐसे सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करते हैं, तो आप ऐसे दाल बनाकर खिला सकते हो। तो धोए हुए दाल को मैंने cooker में डाल लिया है। यह दाल झटपट बन जाती है। गैस ऑन कर लेंगे। cooker को मैंने गैस पे रख दिया। इसमें हम दाल का तीन से चार गुना पानी ऐड करेंगे। इसी में हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो इलायची, हरी इलायची मैंने ऐड किया है, एक से दो तेज़पत्ते डालेंगे। इसे आधा से एक इंच दालचीनी का टुकड़ा ऐड कर लेते हैं। अब इसे बॉईल होने देते हैं। बॉईल होने के बाद क्या है ना, इसमें जो झाग है साइड साइड में आ जाते हैं। इस झाग को हमें निकाल लेनी है। इससे दाल है ना बहुत ही अच्छा बनता है। तो ऐसे दाल से झाग निकालने से दाल और भी हेल्दी बन जाती है। अब क्या करेंगे, इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तो यहाँ मैंने एक से डेढ़ चम्मच के बराबर नमक डाला है। एक कप के बराबर कटा हुआ लौकी डालेंगे। इसमें मैंने एक मीडियम साइज़ के टमाटर के छिलके निकाल कर डाला है। मैंने छिलके निकालने से टमाटर अच्छे से दाल में गल जाते हैं, क्योंकि छिलके तो गलते नहीं हैं। दाल में एक चम्मच के बराबर कोई भी कुकिंग ऑयल डालेंगे और इसका ढक्कन बंद कर लेंगे। अब इसका हम चार से पाँच सीटी लगा लेंगे। तो इसका मैंने पाँच सीटी लगा लिया है और इसे ही ऐसे ही छोड़ेंगे। तो सीटी निकल गई है। ये दाल बहुत ही हेल्दी के साथ साथ टेस्टी भी होता है। इस दाल को मैंने बिना लहसुन प्याज का बनाया है। आप चाहो तो इसमें लहसुन प्याज भी ऐड कर सकते हो। तो अब लगाते हैं इसमें टेस्टी वाला तड़का, जिससे इसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा। तो आप चाहो तो डायरेक्ट इसमें भी तड़का लगा सकते हो, पर इसे मैं बाउल में निकाल लेती हूँ। देख रहे हो ना दाल की कंसिस्टेंसी कितनी परफेक्ट है, ना ज़्यादा गाढ़ी ना पतली, ऐसी ही होनी चाहिए। तो तड़का लगाने के लिए मैंने तड़का पैन गर्म होने के लिए रख दिया है। पैन गर्म हो गया है। इसमें मैंने दो चम्मच के बराबर सरसों तेल डाला है। आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। दाल की क्वांटिटी कम है, इसलिए मैंने इसमें कम इंग्रेडिएंट्स ऐड किया है। तीन से चार चुटकी के बराबर हींग डालेंगे।
एक सूखी लाल मिर्च ऐड कर देते हैं। आप हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हम थोड़ा फ्राई होने देते हैं। गैस का फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इसमें हम डाल लेंगे देगी मिर्च। देगी मिर्च ऑप्शनल है और इसे गर्मा गर्म दाल में डालेंगे और दाल को हमें तुरंत ढक लेनी है। ढकने से तड़के का फ्लेवर दाल में चला जाता है और दाल बहुत ही अच्छा लगता है। आप तड़के में लहसुन भी ऐड कर सकते थे। तो देखिए बहुत ही टेस्टी वाला दाल बना है। आप इसे ज़रूर ट्राई करना। इस दाल को आप प्लेन चावल, रोटी, पराठा के साथ खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो पूरा देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friends, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।